Hello friends, welcome back to my channel Target MNS, targeting MNS 2022. So as we know कि हम स्टैटिक जीके में स्टेट सीरीज़ कर रहे हैं। सो स्टेट सीरीज़ में आज हम एक यूटी कवर करने वाले हैं, that is Delhi, the capital of India. ये इम्पॉर्टेंट है बट इसमें इतना कुछ नहीं है आपके स्टैटिक और your MNS point of view से। जो भी इम्पॉर्टेंट है, नॉर्मल क्वेश्चंस है, ये हम कवर कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। फॉर्मेशन डे कब होता है दिल्ली का? अच्छा, उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि दिल्ली के साइड में, for example if this is a Delhi, इसके साइड में किस किस से आ, कौन कौन से स्टेट्स है जिससे कनेक्टेड है। तो एक साइड आपको उत्तर प्रदेश इस साइड देखने को मिलेगा एंड एक साइड आपको हरियाणा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दो ही ऐसे स्टेट्स हैं जिससे आपको दिल्ली कनेक्टेड दिखेगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आता है कि रिवर कौन सा है दिल्ली में, तो एवरीवन नोज कि यमुना रिवर जो है, यमुना रिवर के बैंक्स पे आपको दिल्ली देखने को मिलता है, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं with the formation day. First February 1992 is the formation day of Delhi. First February important है, ईयर नहीं पूछा जाता है but first February is important. इससे पहले मैंने आपको बिहार कराया और गुजरात कराया, ठीक है। तो दोनों, दोनों के भी फॉर्मेशन डे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट फॉर्मेशन डे फर्स्ट फरवरी हो गया। कैपिटल दिल्ली का न्यू दिल्ली है। डिस्ट्रिक्ट 11 डिस्ट्रिक्ट्स हैं टोटल। कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? 11 डिस्ट्रिक्ट्स हैं टोटल। बिहार में मैंने आपको कितने डिस्ट्रिक्ट्स बताए थे? 38 डिस्ट्रिक्ट्स मैंने आपको बिहार में बताए थे। उसके बाद मैंने आपको गुजरात पढ़ाया था। गुजरात में मैंने आप लोगों को कितने डिस्ट्रिक्ट्स बताए थे? गुजरात में 33 डिस्ट्रिक्ट्स बताए थे। अब आता है आपका दिल्ली। दिल्ली में 11 डिस्ट्रिक्ट्स। गवर्नर है Anil Baijal, chief minister Arvind Kejriwal, everyone knows Anil Baijal, everyone knows. Deputy chief minister Manish Sisodia, deputy chief minister Manish Sisodia. Next high court. High court आपको पता है दिल्ली में ही हमारे इंडिया का सुप्रीम कोर्ट है। इफ हाई कोर्ट पूछा जाता है तो वो आपके न्यू दिल्ली रीजन में पड़ेगा। नेक्स्ट लेजिस्लेचर, यहाँ पे यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है एंड टोटल विधानसभा में सीट्स पूछी जाएं तो टोटल 70 सीट्स आपको देखने को मिलती है। राज्यसभा में 3 सीट्स एंड लोकसभा में 7 सीट्स। सीट्स नहीं पूछे जाते हैं। नाउ वन मोर थिंग, यहाँ पे आपको पता है ये बहुत ही ऐसा अर्बनाइज्ड एरिया है, यहाँ पे बहुत डेवलपमेंट वाला एरिया है, तो यहाँ पे आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज या फिर माउंटेन्स ये सब देखने को बहुत कम मिलते हैं, ठीक है। तो कोई भी नेशनल पार्क नहीं है। अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछी भी जाए दिल्ली में तो only one, that is Asola Bhatti wildlife sanctuary. Asola Bhatti wildlife sanctuary ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक ही है, ओके, तो पर्टिकुलर है इसलिए इंपॉर्टेंट है Asola Bhatti wildlife sanctuary. Next state symbols की बात करें, स्टेट एनिमल हो जाएगा नील गाय। नील गाय हो जाएगा आपका क्या? State animal. State bird house sparrow. House sparrow और किसका स्टेट बर्ड था? हमने देखा था बिहार का भी स्टेट बर्ड आपका क्या है? हाउस स्पैरो है, ठीक है।
Next state flower alfalfa. Alfalfa is the state flower of Delhi. And state tree हो जाएगा that is flamboyant. Flamboyant will be your state tree. तो ये इंपॉर्टेंट है। स्टेट एनिमल नीलगाय, स्टेट बर्ड दिल्ली का house sparrow, state flower alfalfa and state tree flamboyant. Next festivals, तो ये जितने फेस्टिवल्स है सारे इंपॉर्टेंट है, सबको एक बार ध्यान से देखिए। Qutub festival, as we know Delhi में कुतुब मीनार है तो कुतुब फेस्टिवल आप ऐसे याद कर सकते हैं। Next is Vasant Panchami. Vasant Panchami और Saraswati Puja at the same time सब सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, all over the India celebrate करते हैं, बट मेनली दिल्ली में बहुत इंपॉर्टेंस रखता है आपका Vasant Panchami. Next is international mango festival. International mango festival आपका कहाँ से है? दिल्ली से है। Auto expo, then New Delhi world book affair, तो न्यू दिल्ली आ जाएगा तो पता चल जाएगा वर्ल्ड बुक अफेयर कहाँ का है, आपका दिल्ली का है। इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर, ये भी आपका दिल्ली का फेस्टिवल है, ठीक है। तो इसमें से जो इम्पोर्टेंट है कुतुब फेस्टिवल देख के पता चल जाता है। Vasant Panchami, international mango festival and New Delhi world book, ये भी देख के पता चल जाता है। इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड, ये जो अंडरलाइन वाले हैं ना, नॉट कुतुब मीनार, अगेन ये Vasant Panchami, international mango festival और ये, ये तीनों आपके इम्पॉर्टेंट बनते हैं। Next UNESCO sites in Delhi, मैंने आपको यूनेस्को साइट्स पढ़ाए, टोटल 40 यूनेस्को साइट्स मैंने आपको कवर कराए, उसमें से तीन हमने पढ़े थे, वो कहाँ के थे? दिल्ली के थे। कौन कौन से? एक हुमायूं टॉम जो कि उसकी वाइफ ने बनवाया था, हुमायूं की वाइफ ने बनवाया था Humayun tomb. Then Qutub Minar and its monument, और एक रेड फोर्ट, ठीक है। ये तीनों जो है आपके यूनेस्को साइट्स में ऐड किए गए हैं, वर्ल्ड हेरिटेज यूनेस्को साइट में ये तीनों इंडिया में दिल्ली के साइट्स ऐड किए गए हैं। अदर जो यूनेस्को साइट नहीं है बट इंपॉर्टेंट, जैसे जामा मस्जिद हो गया, इंडिया गेट या toilet museum, the development of toilet from the very old to this level, आज के टाइम में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक का जो पूरा जो ये है आपका development, that comes under your, uh, toilet museum. Okay, next, यहाँ पे कोई भी ऐसी रिवर, यमुना रिवर है उस पर कोई डैम नहीं है, बट ऐसी एक ही डैम है दैट इज हार्टविक डैम, ठीक है। क्या है? Hardwicke dam, that is Maquoketa river. कहाँ मिलेगा आपको? मैकोकेटा रिवर, ठीक है, उस पर आपको देखने को मिलता है हार्टविक डैम, वो भी बहुत छोटा सा है। तो बहुत अगर डीप में अगर जाते हैं आपके MNS के क्वेश्चंस तो आपका ये क्वेश्चन राइज हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जीआई टैग्स, दिल्ली में कोई भी जीआई टैग ही नहीं है, ठीक है, दिल्ली में कोई भी जीआई टैग ही नहीं है। तो बासमती राइस क्या है? बासमती राइस एक पर्टिकुलर अगर हम बात करें दिल्ली में तो कोई जीआई टैग नहीं है। बासमती राइस जो है इसका जीआई टैग आपको पता है दिल्ली में मिल रखा है, हरियाणा में भी, हरियाणा को भी जीआई टैग मिला है बासमती राइस का। तो ठीक है, दो तीन ऐसे और भी अदर स्टेट्स हैं जिसको जीआई टैग मिला है बासमती राइस के लिए, इसीलिए कोई पर्टिकुलर दिल्ली का जीआई टैग नहीं बनता है, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ तक हमने देख लिया सारे स्टैटिक, ना आ, कोई डांस फॉर्म है, ठीक है, ना यहाँ पे पर्टिकुलर फेमस कोई ऐसा स्टेडियम है जो आपको नहीं पता हो, ठीक है। तो यहाँ पे इतना ही है। अब जो ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं like CM, first CM, long serving CM, chief minister कौन थे, ये सब, तो ये अब हम वन लाइनर्स में कवर करते हैं। स्टार्ट करते हैं। In which year Delhi high court was establish. Delhi high court कौन से ईयर में एस्टैब्लिश हुआ था? 1966, ठीक है। ईयर्स वैसे बहुत कम पूछे जाते हैं, ठीक है। Delhi high court 1966। In which year Delhi establish as a union territory? Union territory Delhi को कब बनाया गया? पहले तो स्टेट था, बाद में यूनियन टेरिटरी कब बनाया गया? इन 1956, ठीक है, in 1956। Next, who was the first CM of Delhi? First chief minister कौन है दिल्ली के, कौन थे? That is Chaudhary Brahma Prakash. कौन? Chaudhary Brahma Prakash was the first chief minister of Delhi. Next, who was the first lieutenant governor of Delhi? अभी गवर्नर कौन है दिल्ली के? अभी अनिल बैजाल है, बट यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर पूछा जा रहा है, सेम that is कौन है? आदित्यनाथ झा। पहले जो थे lieutenant governor that is your Adityanath Jha. Next move करते हैं। From which year Delhi metro started its operation? मतलब दिल्ली मेट्रो का जो ऑपरेट होना ये सब कब से स्टार्ट हुआ? 2002। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये ईयर भी इंपॉर्टेंट है, 2002। The Delhi University established in which year? Delhi University, one of the famous university, कहाँ पे है? दिल्ली में है, ओके। एंड कब स्टैब्लिश हुआ ये ईयर बताना है, दैट इज 1922। मैंने आपको एक और यूनिवर्सिटी पढ़ाई थी, that is Nalanda university, right, Nalanda university, ठीक है। बख्तियार करके जो है इन्होंने फॉर्म किया, डिस्ट्रॉयड बाय खिलजीज, ठीक है, Nalanda university. Who was the first women chief minister of Delhi? Important question है। पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर सुषमा स्वराज हो जाएंगी, कहाँ की? दिल्ली की। Next, who was the long serving chief minister of Delhi? तो लॉन्ग सर्विंग सबसे ज़्यादा जिन्होंने कार्य किया हो दिल्ली में एज अ सीएम कौन है? शीला दीक्षित। कौन? शीला दीक्षित, ठीक है। एंड ये भी एक वुमेन है तो इम्पोर्टेंट बनता है। Next, who was the first police commissioner of New Delhi? First police commissioner New Delhi के कौन थे? That is J N Chaturvedi, J N J N Chaturvedi. Next, Delhi is the dash largest urban area in the world. Important question. Urbanisation Delhi में बहुत अच्छा है, ठीक है। तो पूरे वर्ल्ड में दिल्ली का अर्बनाइजेशन कौन से नंबर पे आता है? That is on third position. Delhi is the third largest urban area in the world. Next, under which, very important question, very important star marking, under which amendment of Indian Constitution Delhi has been given special status of NCR, that is National Capital Region. आपने सुना हम दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, एनसीआर क्या है? नेशनल कैपिटल रीजन है, ठीक है। तो दिल्ली को जो ये स्पेशल स्टेटस दिया गया है, ठीक है, कौन से अमेंडमेंट के अंडर में दिया गया है? That is on sixty ninth amendment के अंडर में ये स्पेशल स्टेटस दिया गया है दिल्ली को। Next, who was the first dynasty to rule Delhi? पहली डायनेस्टी जिन्होंने दिल्ली को रूल किया। ये तीनों क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, तीनों इंपॉर्टेंट है, ये पेज इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Who was the first dynasty to rule Delhi? Khiljis. Khiljis पहले डायनेस्टी थी जिन्होंने दिल्ली पे रूल किया, ठीक है। Who build the Red Fort in India? Delhi में, ठीक है। दिल्ली में रेड फोर्ट किसने बनाया? जहांगीर ने बनाया, ठीक है। जहांगीर कौन थे? मुगल एम्परर थे। कौन थे? मुगल एम्परर थे, खिलजीज रिलेटेड नहीं थे, ओके। सो ये पूरा आपका दिल्ली रिलेटेड यहाँ पे स्टैटिक कवर हो जाता है एंड इसके बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा क्योंकि MNS में ये MNS जो है नेशनल लेवल एग्जाम है, राइट, स्टेट लेवल नहीं है। अगर स्टेट लेवल होगा तो आपको स्टेट में डीपली, जिस स्टेट का है उसमें डीपली घुसना पड़ता है, बट ऊपर ऊपर से पढ़ेंगे एंड पूरा कवर हम कर लेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching, please like, comment, share and subscribe to my channel if you are new to the channel. And Sunday, Saturday and Sunday most amazing videos are coming, okay, तो उसे भी ज़रूर देखेंगे। स्टार्ट, ओके, ख़त्म करते हैं यहाँ पे। Thank you so much, keepsupporting, bye bye.